बिना आग पे भुने वही स्वाद वाला baingan ka bharta इस तरीके से बनाएं।
baingan ka bharta बनाने के लिए जब भी हम baingan को गैस पे पकाते हैं तो या तो उसका बर्नर जाम हो जाता है या फिर गैस बहुत मैसी हो जाता है। और अगर आपके पास डायरेक्ट फ्लेम वाला गैस नहीं है या इंडक्शन है तब भी आप इस baingan के भरते को आसान तरीके से बना सकते हैं। मैसी भी कम होगा और स्वाद वही भुने वाले baingan के जैसा टेस्ट आएगा।
तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
बिना आग पे भुने baingan ka bharta सेम टेस्ट का कैसे बनाए तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि एक बड़ा baingan ले लेंगे, इसे धो के पोंछ ले। इसके बीच में आप चाहिए तो चीरा लगा ले, इसमें लहसुन हरी मिर्च को स्टफ़ कर सकते हैं। जब हम गैस पे पकाते हैं तो इसे ऐसे पकाते हैं ना, लेकिन यहाँ पे हम इसे तवे पे पकाएंगे तो इसे काट लेंगे। और इसके साथ मैंने दो टमाटर के ऐसे बीच से दो टुकड़े कर लिए हैं, ये देखिए। तब हम चलते हैं गैस की तरफ, जहाँ पे हम एक गर्म करेंगे लोहे का तवा। लोहे का तवा यूज़ करने से इसमें स्मोकी फ्लेवर आएगा, जो भून के बनाते हैं ना वैसा वाला। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल तवा भी ले सकते हैं। तवे के ऊपर थोड़ा सा तेल लगा दें, ये देखिए ऐसे। इससे baingan टमाटर जो है वो तवे पे चिपकेंगे नहीं। और उसके बाद baingan के ये जो टुकड़े हैं उसे हम इसके ऊपर रख देंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है, धीमा नहीं रखना है। तो मैंने यहाँ पे लहसुन को स्टफ़ नहीं किया है, तो लहसुन की कलियाँ छिल के इसके ऊपर रख दें। और टमाटर को हम तुरंत नहीं डालेंगे क्योंकि टमाटर जो है वो जल्दी पक जाएगा, इसीलिए आधा baingan पक जाए तब आप तवे पे टमाटर डालें। यहाँ पे हम इसे ढक देंगे और मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। बीच बीच में आपको क्या करना है कि इसे ऐसे पलटते रहना है। तो यहाँ पे ये देखिए, इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, 10 से 12 मिनट लगेंगे आपको दोनों साइड से इसे अच्छे से भुनने के लिए। लेकिन हाँ, इसमें फ़ायदा ये है कि अगर आपके पास इंडक्शन है या डायरेक्ट फ्लेम वाली गैस नहीं है तो आप लोहे के तवे पे या नॉर्मल तवे पे भी ये baingan ka bharta बना सकते हैं, जिसका टेस्ट जो है वो एकदम स्मोकी फ्लेवर वाला आएगा, जो हम गैस पे भून के या आग में भून के बनाते हैं। तो यहाँ पे लहसुन को भी ऐसे पलट दें और जो चीज़ जैसे जैसे पक जाए ना उसे आप निकाल लें। तो यहाँ पे मैंने इसे वापस कवर किया। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे इसे एक बार वापस पलट देती हूँ। तो मैं ये प्रोसेस आपको धीरे-धीरे बता रही हूँ ताकि आपको ये नहीं लगे कि baingan पकेगा या नहीं। तो लहसुन जो है वो अच्छे से भुन गया है, तो लहसुन को निकाल लेते हैं और baingan को साइड करके अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे टमाटर रख देंगे। तो यहाँ पे जिस जगह पे खाली है उस जगह पे ऐसे टमाटर रख दें और मीडियम फ्लेम पे हम वापस इसे कवर कर देंगे। तो यहाँ पे ना आपको ऐसे ही ढक के पकाना है, तो स्टीम से baingan जो है वो पकता रहेगा और नीचे गैस से इसमें स्मोकी फ्लेवर आएगा। ये देखिए, जब भी हम baingan को डायरेक्ट फ्लेम पे पकाते हैं तो baingan से जो मॉइस्चर रिलीज़ होता है वो बर्नर को जाम कर देता है और गैस भी बहुत मैसी हो जाता है, है ना। तो अगर आपको उस प्रोसेस को अवॉइड करना है तो आप इसे लोहे के तवे पे ऐसे बना सकते हैं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा, आपका गैस जो है वो साफ़ रहेगा और baingan सेकना भी बहुत ईजी होगा। तो यहाँ पे हमारा baingan टमाटर जो है वो दोनों साइड से पक गया है, ये देखिए। तो बस अब हम क्या करते हैं कि इसे निकाल लेते हैं।
गैस बंद करने के पहले आप चाहिए तो baingan को हल्का सा ऐसे टच करके देख ले। तो यहाँ पे एकदम अच्छे से पक गया है तो गैस को बंद कर देती हूँ और इसके बाद ले चलती हूँ इसे छीलने के प्रोसेस में। तो हम क्या करेंगे, इसे पहले ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद इसका छिलका निकाल लेंगे। तो baingan टमाटर यहाँ पे ठंडा हो गया है, लहसुन को हमने निकाल के रखा है तो इसे इस प्लेट में डाल देंगे और इसके बाद हम इसका छिलका निकाल लेंगे। तो छीलते वक्त आप इसमें पानी वगैरह नहीं लगाएँ और छीलने के बाद baingan को पानी से बिल्कुल नहीं धोएँ, नहीं तो इसका जो स्मोकी फ्लेवर है ना वो चला जाता है। कभी भी आप baingan को सेकें तो उसे पानी से नहीं धोएँ। तो यहाँ पे इसकी जो ऊपर की लेयर है वो निकाल दें, ऐसे बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और अगर आप इसके ऊपर सेकने से पहले तेल लगा देंगे तो छिलका और भी ईजीली निकल जाता है। baingan के एंड पार्ट को कट करके निकाल दें और इसके बाद आप चाहिए तो इसे हाथों से मसल लें या फिर आप इसे नाइफ से क्रश कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, या तो ऐसे कर ले या फिर आप इसे नाइफ से ऐसे काट ले, क्योंकि हमें इसे भुनना है तो भूनते वक्त ये खुद ही ऐसे पेस्ट जैसा हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लहसुन, टमाटर, baingan सबको ऐसे क्रश कर लिया है, ये देखिए। अब हम चलते इसे भूनने के प्रोसेस में। तो अगर आपको इसे भूनना नहीं है तो आप इसमें बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ता मिला के थोड़ा सरसों का तेल और नमक डाल के यूपी बिहारी स्टाइल ऐसे बना सकते हैं। नहीं तो अगर आपको तड़के वाला बनाना है तो तेल में थोड़ा सा जीरा डालें, ज़्यादा हरी मिर्च डालें, बारीक कटी हुई लहसुन डालें और अदरक डालें। ये देखिए, तीनों को अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे हरी मिर्च, लहसुन, अदरक का टेस्ट इस भरते में बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैंने तीनों को भून लिया है। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो एक चौथाई cup बारीक कटा हुआ प्याज डालें और प्याज को हमें क्या करना है ना, दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा ब्राउन हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे हरा मटर। तो मैं यहाँ पे फ्रेश मटर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहिए तो फ्रोज़न भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेश मटर का टेस्ट भी अच्छा आता है और सीज़न भी है, तो आप फ्रेश मटर यूज़ करें। और अगर आप फ्रोज़न इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो जल्दी पक जाता है, तो उसे आप बाद में डालें। मटर को जल्दी पकाने के लिए उसमें थोड़ा सा नमक डाल दें और इसे हम तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। जैसे ही मटर पक जाएगा, हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो यहाँ पे आप चाहिए तो पैन को कवर कर दें या बिना कवर किए पकाएँ। तो मैंने यहाँ पे पैन को ढक दिया है। तीन मिनट बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे मटर जो है वो प्याज के साथ भुन गया है, सॉफ्ट हो गया है। तो जैसा कि मैंने बताया कि मैंने यहाँ पे फ्रेश मटर लिया है जिसे पकने में समय लगता है, तो इसीलिए मैंने इसे ढक के तीन मिनट पकाया। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से मसाले। तो मसालों में सारे ही मसाले डालने हैं, मतलब एक तिहाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच Garam masala पाउडर। मिला दे सबको। मसालों को ना पहले मिक्स करके ऐसे पकने दे। तो यहाँ पे मैंने ये लोहे का पैन लिया है, इसमें मसाला थोड़ा चिपकता है तो मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया। अगर आप नॉनस्टिक इस्तेमाल कर रहे हैं तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मसालों को थोड़ा सा भून लेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करती हूँ ना कि पैन को थोड़ा सा आधे मिनट के लिए कवर कर देती हूँ ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। जैसे ही मसाला हमारा अच्छे से पक जाएगा, हम इसमें डाल देंगे baingan, टमाटर और लहसुन जो हमने क्रश करके रखा है।
इस baingan के भरते में अगर थोड़ा सा तेल का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे तो ये और भी दिखने में टेम्पटिंग लगता है, लेकिन मैंने यहाँ पे तेल का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं किया है। नमक डाल देंगे, ध्यान रहे नमक हमने पहले भी डाला है तो यहाँ पे वापस स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसके बाद इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो जो भी टमाटर या baingan के बड़े टुकड़े दिख रहे हैं उससे आप मैश कर सकते हैं। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसे ढक के पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे पकने देंगे। हमें इसे मसालों के साथ भुनना है, तो पैन को कवर कर दे और धीमी आंच पे पाँच मिनट पकने दे। पाँच मिनट बाद जब आप पैन का ढक्कन हटाएंगे तो इसकी खुशबू से आपका दिल खुश हो जाएगा। इतना बढ़िया फ्लेवर आएगा ना कि क्या बताऊँ। तो यहाँ पे baingan जो है वो अच्छे से मिक्स हो गया है, प्याज टमाटर सब हमने भून लिया है, सब कुछ रेडी है, इसमें और कुछ भी नहीं करना है। बस यहाँ पे ढेर सारा आपको धनिया पत्ता डालना है ताकि इसका टेस्ट और भी बढ़ जाए और उसके बाद मिक्स करके गैस को बंद कर देना है। तो ये हमारा baingan टमाटर का मसालेदार भरता जो है वो बन के तैयार हो गया है। ये देखिए, तो बस यहाँ पे गैस को बंद कर दे और ले चलते इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो देख के लग रहा है ना मज़ेदार। तब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और ले चलते इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो आप इस baingan के भरते को रोटी के साथ खाएं या फिर पराठे के साथ, सबके साथ बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। और आप इसे ना जब किसी गेस्ट को बुलाएं तो भी बना सकते हैं। baingan ka bharta मैक्सिमम लोगों को पसंद होता है और जब आप इसमें मटर और थोड़े मसाले डाल के ऐसे भून के बनाएंगे ना तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आप इस baingan के भरते की रेसिपी को इस तरीके से एक बार ज़रूर बना के देखें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।